Power of compounding, जानिए क्या होती है कंपाउंडिंग की पावर, कैसे देखते ही देखते दोगुने हो जाते हैं पैसे। Power of compounding, compounding interest, compounding interest के तहत अगर आपने आज कुछ पैसे निवेश Investment किए तो उस पर मिलने वाले ब्याज पर भी आपको ब्याज Interest on Interest मिलेगा। अगर आप आज 1 लाख रुपए निवेश कर दें जिस पर आपको सेवन फीसदी का ब्याज मिले तो टेन साल में यह पैसे दोगुने से भी अधिक हो जाएंगे। Power of compounding, बहुत से लोग निवेश Investment करने की सोचते तो हैं लेकिन उसे अच्छे से समझते नहीं। कुछ लोग तो सिर्फ ये देखते हैं कि वे हर साल कुछ रुपए बचाएंगे तो कुछ सालों बाद वह कितने होंगे। कुछ इस पर साधारण ब्याज के तरीके से ब्याज कैलकुलेट करते हैं और उन्हें लगता है कि पैसे बचाने से बेहतर है खर्च करना। हालांकि जो स्मार्ट लोग होते हैं वह जानते हैं कि power of compounding, power of compounding क्या है। यानी अगर आपने आज कुछ पैसे निवेश किए तो उस पर मिलने वाले ब्याज पर भी आपको ब्याज मिलेगा। अगर आप आज 1 लाख रुपए निवेश कर दें जिस पर आपको सेवन फीसदी का ब्याज मिले तो टेन सा। एक उदाहरण आपको समझाने के लिए, हर महीने वन थाउजेंड रुपये बचाएं तो टेन साल में आपके पास वन पॉइंट टू जीरो लाख रुपए जमा हो जाएंगे। अगर आपको इन पैसों पर सालाना साधारण ब्याज की दर से सेवन फीसदी ब्याज मिलता है तो आपके पैसे one lakh twenty eight thousand four hundred रुपये हो जाएंगे। वहीं अगर आपको इन पैसों पर चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंडिंग इंटरेस्ट मिले तो सेवन फीसदी की दर से टेन साल बाद आपके पास वन पॉइंट सेवन फोर लाख रुपए होंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि हर साल आपको जो ब्याज मिलेगा अगले साल आपको उस ब्याज पर भी ब्याज मिलेगा। जैसे पहले साल आपको कुल ट्वेल्व हजार रुपये पर सेवन फीसदी की दर से एट हंड्रेड फोर्टी रुपये का ब्याज मिला तो अगले साल आपको इन ट्वेल्व हजार रुपये के अलावा एट हंड्रेड फोर्टी रुपये के ब्याज पर भी ब्याज मिलेगा। इसे ही कहते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग। कैसे उठाएं पावर ऑफ कंपाउंडिंग का फायदा? Power of compounding, power of compounding के तहत आपको उतना ही ज्यादा फायदा होगा जितना अधिक समय तक आप निवेश किए रहेंगे। यानी आप जितनी जल्दी निवेश शुरू कर देंगे आपको कंपाउंडिंग की ताकत उतना ही अधिक समझ आएगी। इतना ही नहीं, आप जितना जल्दी जितना अधिक निवेश करेंगे कंपाउंडिंग की वजह से वह पैसा उतना ही अधिक बढ़ेगा। तो जितना जल्दी हो सके निवेश शुरू कर दें। तो कैसे करें निवेश? निवेश का फैसला करने से पहले ये देख लें कि आपकी आमदनी में से आप कितने पैसे बचा सकते हैं। ध्यान रहे, आप जितना अधिक पैसे बचाएंगे उतना ही अधिक फायदा होगा। अगर 20 टू 25 साल की उम्र में आपकी नौकरी लग जाती है और 30 साल की उम्र के करीब आपकी शादी होती है तो शादी से पहले तक आप काफी पैसे बचाने की स्थिति में होंगे। ऐसे में जितना अधिक हो सके उतना पैसे बचाकर निवेश करें। अगर आप अपने करियर के शुरुआती दौर में कम खर्च करके अधिक पैसे बचाएंगे तो आपकी आने वाली जिंदगी बेहतर हो जाएगी।